Gajra Raja medical college Gwalior Madhya Pradesh में Staff Nurse की बम्पर भर्ती आई हुई है। इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसका ऑनलाइन आवेदन 18 मई 2021 से शुरू हो चुका है और 2 जून 2021 तक इसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो इसके बारे में इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा कि गजरा राजा मेडिकल कॉलेज ग्वालियर मध्य प्रदेश में जो Staff Nurse की भर्ती आई हुई है, इसके लिए शैक्षणिक योग्यता क्या मांगी गई है, आयु सीमा क्या मांगी गई है और एग्जामिनेशन शुल्क क्या है, किस आधार पर चयन होगा, इसके बारे में इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि जितनी भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यह नोटिफिकेशन कार्यालय अधिष्ठाता एवं मुख्य कार्यपालन अधिकारी स्वशासी गजरा राजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर मध्य प्रदेश से 12 मई 2021 को जारी किया गया है। यहाँ पर लिखा हुआ विज्ञप्ति सूचना। ये नोटिफिकेशन आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट वहां से पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे लिखा हुआ है समस्त नर्सिंग महाविद्यालय या फिर स्कूल से उत्तीर्ण उम्मीदवार Staff Nurse के लिए मध्य प्रदेश शासन चिकित्सा शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश भोपाल का पत्र क्रमांक दिनांक वगैरह दिया हुआ है। इसके परिपालन में गजरा राजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर संबद्ध जयारोग्य चिकित्सालय समूह एवं सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल ग्वालियर में स्टाफ नर्सों के रिक्त पदों की पूर्ति सीधी भर्ती के माध्यम से किए जाने हेतु प्रदेश के समस्त शासकीय अशासकीय मान्यता प्राप्त नर्सिंग महाविद्यालय स्कूल एवं अन्य संस्थाओं से बीएससी नर्सिंग जीएनएम उत्तीर्ण उम्मीदवारों से एमपी ऑनलाइन के माध्यम से निर्धारित शर्तों के अधीन ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। पहला नंबर यहाँ पर दिया हुआ है अ सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल का नवीन राज्य स्तरीय आरक्षण मॉडल रोस्टर के अनुसार वर्गीकरण। आरक्षण अनुसार वर्गीकरण यहाँ पर दिया हुआ है। क्रमांक एक दिया हुआ है, पदनाम है Staff Nurse केवल महिला के लिए। सीधी भर्ती के कुल स्वीकृत पद इक्यासी है, अनारक्षित के लिए सोलह दिया हुआ है, कुल इक्कीस है और अनुसूचित जनजाति के लिए चौदह, कुल यहाँ पर सत्रह है, अनुसूचित जाति के लिए नौ, कुल यहाँ पर बारह है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए चौदह और कुल उन्नीस है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए दस, कुल इस प्रकार से बारह है और वेतनमान यहाँ पर लेवल सेवन के अनुसार मिलेगा अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर के इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये प्रति माह तक। न्यूनतम शैक्षणिक अर्हता यहाँ पर दिया गया है कि अभ्यर्थी ने बायोलॉजी, केमिस्ट्री तथा फिजिक्स विषयों में टेन प्लस टू प्रणाली में बारहवीं परीक्षा उत्तीर्ण की हो, बीएससी नर्सिंग अथवा जनरल नर्सिंग एवं ज्येष्ठ प्रसूति विज्ञान से प्रशिक्षित। तीसरा है मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल का जीवित पंजीयन होना चाहिए। यहाँ पर बताया है कि रिक्त पदों की संख्या संवर्ग में घटाई अथवा बढ़ाई जा सकती है। गजरा राजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर एवं संबद्ध जयारोग्य चिकित्सालय समूह ग्वालियर में Staff Nurse के कुल स्वीकृत पदों पर नवीन राज्य स्तरीय आरक्षण मॉडल रोस्टर लगाने के उपरांत पूर्व में कार्यरत स्टाफ नर्सों का समायोजन उपरांत श्रेणी अनुसार रिक्त पदों का वर्गीकरण यहाँ पर दिया हुआ है। Staff Nurse केवल महिला, यहाँ पर रिक्त पद कितने हैं? एक सौ सत्तावन श्रेणीवार यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप देख सकते हैं वेतनमान लेवल सेवन के अनुसार मिलेगा अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर के इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये प्रति माह। न्यूनतम अर्हता यहाँ पर दिया है बायोलॉजी, केमिस्ट्री तथा फिजिक्स के साथ बारहवीं पास होना चाहिए। बीएससी नर्सिंग अथवा जनरल नर्सिंग एवं ज्येष्ठ प्रसूति विज्ञान प्रशिक्षित मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल का जीवित पंजीयन होना चाहिए। रिक्त पदों की संख्या घटाई या फिर बढ़ाई जा सकती है। और यहाँ पर नीचे दिखाया जा रहा है कि उपरोक्त में से जो अ एवं ब हैं, इनके रिक्त स्टाफ नर्सों के पदों पर आवेदन करने हेतु तो प्राथमिकता दर्ज कराया जाना अनिवार्य है, अर्थात आवेदक एक अथवा दोनों में आवेदन हेतु स्वतंत्र होगा। प्राथमिकता के आधार पर मेरिट सूची अ एवं ब के पृथक पृथक तैयार की जाएगी। नीचे वेतनमान एवं अन्य भत्ते यहाँ पर दिया हुआ है, जो मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग का पत्र क्रमांक यहाँ पर दिया हुआ है। दिनांक 12 दिसंबर 2019 के परिपालन में परीक्षा अवधि में उस पद के वेतनमान के न्यूनतम का प्रथम वर्ष 70 प्रतिशत, द्वितीय वर्ष में 80 प्रतिशत और तृतीय वर्ष में 90 प्रतिशत राशि स्टाइपेंड के रूप में देय होगी। परीक्षा अवधि सफलतापूर्वक पूर्ण करने पर वेतनमान में पूर्ण वेतन दिया जाएगा। आरक्षण के बारे में यहाँ पर दिया गया है, तो आप आसानी से वीडियो को पॉज करके आरक्षण के बारे में जानकारी ले सकते हैं। आवेदन शुल्क यहाँ पर दिया गया है अनारक्षित श्रेणी हेतु बारह सौ रुपये एवं आरक्षित श्रेणी जैसे कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, निःशक्त जन उम्मीदवारों के लिए एक हज़ार रुपये निर्धारित किया गया है। आयु सीमा यहाँ पर दिया गया है कि मध्य प्रदेश शासन के द्वारा जो आयु सीमा में छूट प्रदान की गई है वो नियमानुसार ही होगी। समस्त पदों के लिए न्यूनतम आयु सीमा अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सीमा चालीस वर्ष होगी। S T S C, O B C और स्वशासी में कार्यरत शासकीय सेवकों तथा महिला अभ्यर्थियों के लिए आयु सीमा पैंतालीस वर्ष होगी। अधिकतम आयु सीमा में सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा समय समय पर जारी संशोधन लागू समझे जाएंगे। नीचे सामान्य शर्त दिया गया है, तो इसको आप आसानी से वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। आयु की गणना एक जनवरी 2021 को आधार मानकर की जाएगी। और यहाँ पर दिया गया है कि अन्य उम्मीदवारों को मध्य प्रदेश रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है। पदों की संख्या घटाई बढ़ाई जा सकती है। और भी जो निर्देश दिया गया है तो आप पढ़ लेंगे। उम्मीदवार को मध्य प्रदेश का मूल निवासी होना चाहिए। अनर्हताएं के बारे में यहाँ पर दिया गया है, तो आप आसानी से वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। चयन प्रक्रिया यहाँ पर दिया गया है। Staff Nurse का वेटेज निम्नानुसार रहेगा।
तो यहाँ पर दिया गया है कि उपरोक्त पदों हेतु एमपी ऑनलाइन के माध्यम से लिखित परीक्षा आयोजित कराई जाएगी तथा एमपी ऑनलाइन के माध्यम से लिखित परीक्षा के आधार पर मेरिट सूची के अनुक्रम में योग्य पाए जाने वाले उम्मीदवारों को दस्तावेजों के सत्यापन हेतु बुलाया जाएगा। उसके उपरांत ही आरक्षणवार रिक्त पदों के विरुद्ध नियुक्तियां प्रदान की जाएगी। प्रत्येक श्रेणी हेतु एमपी ऑनलाइन द्वारा Staff Nurse की पृथक पृथक प्रवीणीय सूची तैयार की जाएगी। Staff Nurse की सामान्य प्रवीणीय सूची भी तैयार की जाएगी। प्रवीणीय सूची तैयार करते समय यदि दो या दो से अधिक उम्मीदवार समान अंक प्राप्त करते हैं तो उसके लिए उम्मीदवारों की जन्मतिथि पर विचार किया जाएगा। पूरा यहाँ पर विस्तृत विवरण दिया हुआ है, तो आप आसानी से वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। नीचे आवेदन संबंधित समय तालिका दिया हुआ है। ऑनलाइन आवेदन पत्र प्रारंभ होने की तिथि है 18 मई 2021। ऑनलाइन आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि 2 जून 2021 सायं 5 बजे तक। ऑनलाइन परीक्षा की तिथि दिया हुआ है 18 जून 2021, यानी कि इसका एग्जाम 18 जून 2021 को होगा ऑनलाइन मोड से। आवेदन करने की प्रक्रिया के बारे में यहाँ पर कंप्लीट जानकारी दिया गया है, तो आप आसानी से वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। जो भी दस्तावेज इसमें अटैच करना होगा, जैसे कि फोटो एवं हस्ताक्षर, उनका साइज 200 के बी से अधिक का नहीं होना चाहिए। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने संबंधी महत्वपूर्ण जानकारी दिया हुआ है, तो यहाँ पर आप आसानी से वीडियो को पॉज करके ये जानकारी ले सकते हैं। नीचे दिया गया है कि आप इसके लिए एग्जामिनेशन शुल्क का भुगतान कैसे कर पाएंगे, कंप्लीट जानकारी दिया हुआ है इसके बारे में, तो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। इसके नीचे महत्वपूर्ण टिप दिया गया है, तो इसको भी आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। नीचे दिया हुआ किसे किसे प्रतिलिपि किया गया है, तो आप आसानी से यहाँ पर देख सकते हैं। और ये जो आवेदन पत्र का प्रारूप दिया हुआ है तो कुछ इसी प्रकार से रहेगा। यहाँ पर आप देख लीजिए क्या क्या फिल करना है। नीचे तक हम आपको दिखा देते हैं कंप्लीट जानकारी। यहाँ पर टोटल 8 पेज का ये दिया हुआ है। इसके नीचे स्वप्रमाणित शपथ पत्र का प्रारूप यहाँ पर दिया हुआ है, कुछ इसी प्रकार का रहेगा। और नीचे आवेदक का पूरा नाम एवं हस्ताक्षर रहेगा। तो ये था जो स्वशासी गजरा राजा चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर मध्य प्रदेश में Staff Nurse भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है। इसके बारे में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी प्रश्न या फिर कोई भी कंफ्यूजन है तो नीचे comment करके पूछ सकते हैं, इसका रिप्लाई जितना जल्दी संभव होगा आपको दे दिया जाएगा। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि इसी प्रकार की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thanks for watching this video.